आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं राना शाहिद। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी सांसदों से कहा है कि वे नकदी रहित लेन देन के माध्यम भीम ऐप और जीएसटी के फायदों को ग्राम पंचायत स्तर पर लोगों को बताएँ। वित्त मंत्री जयंत मलैया ने मौजूदा वित्त वर्ष के लिए राज्य सरकार का तीसरा अनुपूरक बजट राज्य विधानसभा में पेश किया। पंचायत मंत्री गोपाल भार्गव ने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना में हितग्राहियों की सूची में अपात्रों के जोड़ने के बारे में सूचना देने वाले को इनाम दिया जाएगा। और अंतर्राष्ट्रीय वानिकी दिवस पर आज प्रदेश में कई कार्यक्रमों का आयोजन, मुख्यमंत्री ने हरियाली बचाने का संदेश दिया। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्टी सांसदों से कहा है कि वह नकदी रहित लेन देन के माध्यम भीम ऐप और वस्तु और सेवा कर जीएसटी के फायदों के बारे में ग्राम पंचायत स्तर पर लोगों में जागरूकता लाएँ। नई दिल्ली में आज भाजपा संसदीय दल की बैठक में उन्होंने विकास के लिए एक कार्य योजना का भी उल्लेख किया। संसदीय मामलों के मंत्री अनंत कुमार ने कहा कि जीएसटी और इसके फायदों के बारे में ग्राम पंचायत स्तर पर चर्चा की जानी चाहिए। श्री अनंत कुमार ने कहा कि बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की जयंती के मौके पर 14 अप्रैल को भीम ऐप को लोकप्रिय बनाने के लिए व्यापक अभियान चलाया जाएगा। वित्त मंत्री जयंत मलैया ने आज राज्य विधानसभा में मौजूदा वित्त वर्ष के लिए राज्य सरकार का तीसरा अनुपूरक बजट पेश किया। करीब सात हज़ार करोड़ रुपए राशि के इस बजट में विभिन्न मदों के लिए प्रावधान किया गया है। विधानसभा में आज मध्यप्रदेश विधानमंडल सदस्य निर्हरता निवारण संशोधन विधेयक और मध्यप्रदेश वैट संशोधन विधिमान्यकरण विधेयक भी पेश किए गए। राज्य विधानसभा में आज भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक के भ्रष्टाचार से जुड़े आरोपों पर नगरीय विकास एवं आवास मंत्री माया सिंह ने कहा कि सिंहस्थ के दौरान उत्कृष्ट सफ़ाई हुई और निविदा के लिए आई कंपनियों में से सर्वश्रेष्ठ को बुलवाया गया था। प्रश्नकाल के दौरान भाजपा विधायक अनिल फिरोजिया ने नगर पालिका उज्जैन पर सफ़ाई व्यवस्था के लिए एक कंपनी को लाभ पहुँचाने के लिए उसे बुलवाने का आरोप लगाते हुए संबंधित अधिकारी पर कार्रवाई के बारे में सरकार से जानकारी चाही। श्रीमती सिंह के जवाब से असंतुष्ट विधायक इसके बाद भी अपने आरोपों पर कायम रहे।
प्रदेश सरकार ने इंदौर को स्मार्ट सिटी के तौर पर विकसित करने के लिए इक्यावन दशमलव सात आठ करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की है, जो राजधानी भोपाल के लिए स्वीकृत इकतीस दशमलव इकतालीस करोड़ रुपए से लगभग 20 करोड़ रुपए ज्यादा है। प्रदेश विधानसभा में आज नगरीय विकास एवं आवास मंत्री माया सिंह ने भाजपा विधायक बाबूलाल गौर के एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी। श्रीमती सिंह ने बताया कि भारत सरकार द्वारा स्मार्ट सिटी योजना के अंतर्गत चैलेंज राउंड एक में भोपाल, इंदौर एवं जबलपुर और राउंड दो में ग्वालियर, उज्जैन को स्मार्ट सिटी चयनित किया गया है। भोपाल, इंदौर और जबलपुर में इससे जुड़े विकास कार्य शुरू किए जा चुके हैं। किसान कल्याण एवं कृषि विकास मंत्री गौरी शंकर बिसेन ने कहा है कि राज्य की सतत कृषि विकास दर 20 प्रतिशत से अधिक होने के पीछे मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की कृषि उन्मुखी नीतियाँ हैं। श्री बिसेन ने कहा कि सिंचाई, बिजली और अन्य कृषि संसाधन किसान को आसानी से उपलब्ध हों, इससे प्रदेश के कृषि उत्पादन में बम्पर वृद्धि हुई। हरियाणा के फरीदाबाद के सूरजकुंड में आयोजित एग्रीकल्चर लीडरशिप समिट के समापन समारोह में उन्होंने यह बात कही। वह यहाँ प्रदेश में कृषि विकास दर सर्वाधिक होने के मूल मंत्र के बारे में बता रहे थे। कृषि मंत्री श्री बिसेन ने कहा कि प्रदेश में हर किसान को सॉइल हेल्थ कार्ड बनाकर दिया जा रहा है। वन मंत्री डॉक्टर गौरीशंकर शेजवार ने जल वन नर्मदा जन जागरूकता अभियान में कहा कि सघन वनों से निकली नर्मदा की धारा को हमेशा अविरल रखने के लिए 2 जुलाई को प्रदेश में पाँच करोड़ पौधों का रोपण होगा। अपर मुख्य सचिव वन दीपक खांडेकर, प्रधान मुख्य वन संरक्षण सहित प्रसिद्ध साहित्यकार अमृतलाल वैगड़ भी मौजूद थे। प्रदेश के बांधवगढ़ विधानसभा उपचुनाव के लिए आज नामांकन दाखिल करने का अंतिम दिन है। कल इन दोनों ही सीटों पर नौ प्रत्याशियों ने अपने नामांकन पत्र जमा किए हैं। भिंड जिले की अटेर सीट के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी अरविंद सिंह भदौरिया ने नामांकन पत्र दाखिल किया। इस दौरान उनके साथ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर भी मौजूद थे। वहीं इसी सीट के लिए कांग्रेस प्रत्याशी हेमंत कटारे ने पुनः नामांकन पत्र जमा किया। इसके अलावा चार निर्दलीय उम्मीदवारों ने भी अपना पर्चा दाखिल किया है। प्रादेशिक समाचार आकाशवाणी भोपाल से प्रसारित किए जा रहे हैं। ताज़ा समाचार जानने के लिए आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर लॉग इन करें। इसके अलावा प्रादेशिक समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर आरएनयू भोपाल पेज पर सुने जा सकते हैं।
ग्रामीण विकास एवं पंचायत मंत्री गोपाल भार्गव ने आज विधानसभा में बताया कि प्रधानमंत्री आवास योजना में हितग्राहियों की सूची में अपात्रों के जुड़ने के बारे में सूचना देने वाले को इनाम देते हुए जिम्मेदारों को सेवा से पृथक किया जाएगा। प्रश्नकाल के दौरान कांग्रेस विधायक नीलेश अवस्थी ने इस योजना के बारे में सरकार से सवाल करते हुए अपने विधानसभा क्षेत्र में कई पात्रों के इसमें नहीं जुड़ने के बारे में जानकारी मांगी। इस पर मंत्री श्री भार्गव ने उन्हें योजना के प्रावधान बताते हुए कहा कि दोबारा ग्रामोदय अभियान शुरू होने पर इसमें विचार किया जा सकता है। आज अंतर्राष्ट्रीय वानिकी दिवस है। इस अवसर पर प्रदेश में कई कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इस मौके पर प्रदेशवासियों से वनोपज और हरियाली बचाने के साथ प्रदेश में अधिक से अधिक पौधरोपण कर उनकी सुरक्षा का संकल्प लेने की अपील की है। श्री चौहान ने अपने संदेश में कहा है कि प्रदेश में जन सहभागिता आधारित वन प्रबंधन और वानिकी विकास की कई गतिविधियाँ की जा रही हैं। उन्होंने बताया कि इस दिवस का मुख्य उद्देश्य हरियाली बचाने के लिए जनसाधारण में पौधरोपण और उसके प्रति जागरूकता लाना है। वहीं वन मंत्री डॉक्टर गौरी शंकर शेजवार ने बताया कि वन विभाग ने दीनदयाल वनांचल सेवा के माध्यम से वनवासियों के स्वास्थ्य और शिक्षा को बेहतर करने की दिशा में कार्य किया जा रहा है। इस वर्ष हरियाली महोत्सव के दौरान प्रदेश में आठ करोड़ से अधिक पौधे लगाए गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 मार्च को आकाशवाणी से मन की बात कार्यक्रम में विभिन्न विषयों और मुद्दों पर विचार रखेंगे। मन की बात कार्यक्रम की यह तीसवीं कड़ी है। श्री मोदी ने ट्विटर पर लोगों से आग्रह किया है कि नरेंद्र मोदी ऐप पर अपने विचार और सुझाव रखें और बताएँ कि वह नए भारत की दिशा में कैसे योगदान दे रहे हैं। भोपाल के रविंद्र भवन में 29 मार्च को गुड़ी पड़वा के मौके पर राज्य स्तरीय सांस्कृतिक सम्मेलन होगा। सम्मेलन में देश के ख्याति प्राप्त संस्कृत विद्वान शामिल होंगे। सम्मेलन में मध्य प्रदेश में संस्कृत भाषा और इसके ज्ञान को व्यापक रूप दिए जाने पर विचार विमर्श किया जाएगा। सम्मेलन में संस्कृत पाठशाला और रोजगारोन्मुखी कार्यक्रम के बीच परस्पर समन्वय रखने पर सुझाव एकत्र किए जाएँगे। उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति संबंधी प्रक्रिया को मंजूरी दे दी गई है और खाली पदों को भर्ती की प्रक्रिया तेजी से की जाएगी। प्रधान न्यायाधीश जे एस खेहर की अध्यक्षता वाली पीठ ने बड़ी संख्या में लंबित मामलों में कमी लाने के लिए रिक्त पदों को भरने संबंधी जनहित याचिकाओं की सुनवाई करते हुए कहा है कि इस संबंध में प्रगति हुई है और उच्च न्यायालय में न्यायाधीशों के 25 प्रतिशत पद बढ़ाए जाएँगे।
रेल मंत्री सुरेश प्रभु ने आज नई दिल्ली में भारतीय रेलवे में खानपान सेवाओं की गुणवत्ता में सुधार के लिए सम्मेलन का शुभारंभ किया। सम्मेलन में खाद्य और पेय पदार्थ उद्योग के प्रतिनिधियों, स्वयं सहायता समूहों, रेलवे बोर्ड के सदस्यों और अधिकारियों ने भाग लिया। भारतीय रेलवे हर रोज 11 लाख यात्रियों को भोजन उपलब्ध करा रहा है। जनसंपर्क मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने वरिष्ठ पत्रकारों को मिलने वाली श्रद्धा निधि छह हजार से बढ़ाकर सात हजार रुपए प्रति माह कर दी है। राज्य विधानसभा में अपने विभागों की अनुदान मांगों पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए उन्होंने कहा कि अब बासठ वर्ष की बजाय साठ वर्ष की आयु से पत्रकारों को श्रद्धा निधि मिलेगी। फोटो जर्नलिस्ट और कैमरामैन भी इसके पात्र होंगे। उन्होंने कहा कि गैर अधिमान्यता प्राप्त पत्रकार भी अब बीमा योजना का लाभ ले सकेंगे। उन्होंने कहा कि पत्रकारों की समस्याओं के समाधान के लिए पत्रकार कौशल प्रकोष्ठ बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि मध्यप्रदेश सरकार की फिल्म नीति बनाने पर भी विचार होगा। नाबार्ड ने मध्यप्रदेश राज्य के लिए वर्ष 2017-18 के लिए बैंकों द्वारा प्राथमिकता क्षेत्र के अंतर्गत एक लाख चौंतीस हजार चार सौ अड़तीस करोड़ रुपए का ऋण संवितरण का अनुमान लगाया है। 21 मार्च 2017 को नाबार्ड द्वारा आयोजित राज्य ऋण सेमिनार में श्री अजय मिच्यारी, क्षेत्रीय निदेशक भारतीय रिजर्व बैंक ने वर्ष 2017-18 के लिए ऋण अनुमान संबंधी राज्य फोकस पेपर एसएफपी जारी किया है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। कटनी जिले में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना के तहत काम करने वाले श्रमिकों को 1 अप्रैल से अब प्रतिदिन न्यूनतम मजदूरी एक सौ बहत्तर रुपए की दर से मिलेगी। सीहोर जिले में कृषि उपज मंडी के तुलावटियों ने अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू की है। विभिन्न मांगों को लेकर यह हड़ताल की जा रही है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सभी सांसदों से कहा है कि वे नकदी रहित लेन देन के माध्यम भीम ऐप और जीएसटी के फायदों को ग्राम पंचायत स्तर पर लोगों को बताएं। वित्त मंत्री जयंत मलैया ने मौजूदा वित्त वर्ष के लिए राज्य सरकार का तीसरा अनुपूरक बजट राज्य विधानसभा में पेश किया। पंचायत मंत्री गोपाल भार्गव ने कहा कि प्रधानमंत्री आवास योजना में हितग्राहियों की सूची में अपात्रों के को जोड़ने के बारे में सूचना देने वालों को इनाम दिया जाएगा। और अंतर्राष्ट्रीय वानिकी दिवस पर आज प्रदेश में कई कार्यक्रमों का आयोजन, मुख्यमंत्री ने हरियाली बचाने का संदेश दिया। इसके साथ ही प्रादेशिक समाचार का यह बुलेटिन समाप्त हुआ।